Good morning students. Students, आज अपने क्लास है इंग्लिश की और इंग्लिश में अपन आज पढ़ेंगे chapter number two, enemies every day. Chapter का नाम क्या है? एनिमी एवरी डे, यानी हर दिन दुश्मन। तो स्टूडेंट, इस चैप्टर को तो अपने पढ़ लिया था, उसको समझ भी लिया था, बट इसके आंसर एंड क्वेश्चंस हैं वो बाकी थे। तो आज अपन इसके आंसर और क्वेश्चंस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? और जो आपको डाउट्स लग रहा है वो आपका भी क्लियर हो जाएगा। चलिए तो स्टूडेंट्स अपन स्टार्ट करते हैं। आप अपनी बुक ओपन कर दीजिए और साथ साथ में स्क्रीन को भी देखते रहिए। ओके स्टूडेंट्स, यस, स्क्रीन की तरफ देखिए। चैप्टर को तो अपने पढ़ लिया था, समझ लिया था कि एक चूहा होता है और एक बिल्ली होती है, जो आपस में वैसे तो दोस्त होते हैं, बट वो अपन को क्या मानते हैं? दुश्मन मानते हैं। हाँ, वर्ड गैलरी देखिए, वर्ड गैलरी के बारे में आपको मैंने क्लियरली पहले ही समझा दिया है। जो अपने दो वीडियो बने इस पर, इस दोनों वीडियो में मैंने आपको वर्ड गैलरी में होमवर्क दिया था और वो होमवर्क आपने किया है और आपको उसको लर्न भी करने को बोला था। तो आई थॉट कि आपने लर्न भी कर लिया होगा। चलिए तो अपन फर्स्ट आंसर क्वेश्चंस के बारे में बात कर लेते हैं जो यहाँ से। ओके, हाँ, आप अपनी बुक यहीं से ओपन कर दीजिए और अंडरस्टैंडिंग द स्टोरी स्क्रीन की तरफ भी देखिए। ओके, हाँ, ये एक्टिविटी देखिए, fill in the blanks with the appropriate words from the given box. इस बॉक्स में जो वर्ड्स दिख रहे हैं और ये जो रिक्त स्थान यानी फिल है, उसमें फिल करना है, जो आपको ये खाली जगह दिख रही है उसमें उसको फिल करना है। ओके, हाँ, तो मैंने पहले आपको फिल तो कर दिया है, बट आप समझ लो एक बार ताकि आपको समझने में प्रॉब्लम्स नहीं होगी। ओके, हाँ, the rat threw another plate on the cat head, यानी इसमें क्या आया है? प्लेट, यानी रेट ने, चूहे ने बिल्ली के सिर पर प्लेट फेंकी थी। क्या फेंकी थी? प्लेट। तो यहाँ पर क्या हो गया? प्लेट। ओके, सेकंड देखिए, you are lying so that I don't punish you. You are lying, आप झूठ बोल रहे हो, सो इसलिए दैट आई डोंट, ताकि आपको पनिशमेंट नहीं मिले। ये किसने बोला था? ऑनर, यानी घर के मालिक ने ये बिल्ली को बोला था। तो इसका मतलब यहाँ पर क्या आएगा? पुनिश, यानी पनिश। ओके, हाँ, थर्ड देखिए, The cat saw that rat laughing at him, यानी जब बिल्ली जाल में फंसी थी तब चूहा उस, सॉरी, जब बिल्ली को पनिशमेंट मिली तब चूहा उसको देखकर क्या कर रहा था? हंस रहा था। तो उसका क्या होगा? लॉफिंग। तो इसमें क्या आएगा? लॉफिंग। ओके, हाँ। फोर्थ देखिए, the cat's tail got trapped in the rat trap. The cat's tail got यानी बिल्ली की पूंछ trapped in the rat trap, किसमें फंसी थी? चूहे के जाल में फंसी थी। किसके चूहे जाल में फंसी थी? चूहे के जाल में। तो यहाँ पर क्या आएगा? Rat trap. ओके, फिफ्थ देखिए, after laughing loudly the cat picked up the trap. बहुत ऊँची आवाज में हंसने के बाद the cat picked up the trap, यानी उसने जाल को खोला था। किसने खोला था? कैट ने। तो यहाँ पर क्या आएगा? कैट। ओके, तो यही थी फिलिंग द ब्लैंक्स। अब आते हैं अपन बी एक्टिविटीज पर। Write T for true and F for false sentences. One has been, one has been done for you. एक आपको क्लियर एफ पहले ही भर दिया है, यानी आपको टी फॉर ट्रू यानी सच क्या है और फॉल्स यानी गलत क्या है वो आपको बताना है। यदि गलत है तो फॉल्स और सच है ये तो उसका क्या आएगा? True. Okay, the rat threw another ball on the cat's tail, यानी रेट ने प्लेट मारी थी चूहे, सॉरी बिल्ली के ऊपर, बॉल नहीं मारी, तो इसका मतलब क्या आएगा? फॉल्स। द कैट, सेकंड देखिए, the cat punishment was to sit outside the house for the entire evening, यानी कैट को जो पनिशमेंट मिली थी वो पनिशमेंट उसकी ये थी कि उसको घर के बाहर रहना है और शाम को घर के अंदर एंटर करना है। तो ये क्या था? राइट था, क्योंकि ऑर्डर ने उसको ये पनिशमेंट दी थी। The rat cleverly brought a plate near the cat's tail. अब चूहे ने बिल्ली के पूंछ के पास प्लेट रखी थी? नो, उसने प्लेट नहीं रखी थी। तो क्या रखा था? जाल यानी ट्रैप रखा था, उसमें बिल्ली की पूंछ फंसी थी। तो ये क्या हो गया? फॉल्स। ओके, हाँ। फोर्थ देखिए, the cat took out the rat from the trap. The cat took out the rat from the trap, यह क्या है? ट्रू, यानी बिल्ली ने चूहे को बाहर निकाला था जाल के बाहर। ओके, हाँ। फिफ्थ देखिए, they shook hands and quickly went to the house.
वो हाथ मिलाने के बाद जल्दी से घर से नहीं गए थे, यानी वह जल्दी नहीं गए थे, वो खुशी खुशी घर पर गए थे। तो क्विकली की जगह क्या आएगा? हैप्पीली। यदि यहाँ क्विकली की जगह हैप्पीली होता तो ट्रू होता, नहीं तो अब क्या होगा? फॉल्स। ओके, हाँ, तो ये था अपना ट्रू एंड फॉल्स। तो इसमें कौन कौन से ट्रू हैं और कौन कौन से फॉल्स हैं जो मैंने आपको फिल करके दिए हैं। Okay, yes. Activities C, answer the following questions. अब इसमें क्वेश्चंस आए उसको आंसर आपको लिखना है। फर्स्ट क्वेश्चंस देखिए, what was the punishment given in that, what was the punishment given to the cat. बिल्ली को क्या पनिशमेंट मिली थी? बिल्ली को पनिशमेंट ये मिली थी कि उसको घर के बाहर रहना है और शाम को घर के अंदर आना है। तो उसका आंसर क्या होगा? His punishment was to outside, outside the house for the entire evening. Okay, ये क्वेश्चन फर्स्ट का आंसर है। हाँ, इसके बाद सेकंड क्वेश्चन देखिए, what plan did the cat make to take revenge. बिल्ली ने क्या योजना बनाई थी ताकि वह चूहे से बदला ले सके? तो बिल्ली ने क्या आइडिया बनाया था? उसने घर में क्या बिछाया था? जाल, ताकि उसको यानी चूहे को पकड़ सके। तो laid a trap to catch the rat, जाल बिछाया था ताकि चूहे को पकड़ सके। हाँ, थर्ड देखिए, what did the cat to the rat in the end. What did, क्या किया द कैट डू, कैट ने रैट को एंड में, एंड में उसने क्या कहा था? उसको ये कहा था कि मैं आपको जाल से बाहर तो छोड़ देता हूँ, नहीं उसको खा लेता, मैं चाहती तो तेरे को खा सकती हूँ, बट अगले दिन हमारे का दुश्मन कौन होगा, इसलिए मैं उसको छोड़ देती हूँ। तो कैट ने इसलिए चूहे को छोड़ दिया था और कहा था कि एनिमीज अगेन, अब अपन दूसरी बार दुश्मन बनेंगे। ओके, यस, ये था अपने answer and following questions. Okay, अब आते हैं डी एक्टिविटीज। देखिए, who said this lines in the story and to whom, यानी ये जो वाक्य लिखा हुआ उसने किससे कहा और किससे कहा, किसने तो कहा और किससे कहा, तो आप पढ़ लेते हैं। देखिए, but first you have a now where I am, चूहे ने कहा था कि तुम पहले मेरे को देख तो लो कि मैं कहाँ हूँ। तो वो चूहे ने कहा था और किससे कहा था? कैट यानी बिल्ली से। तो हु में क्या आएगा? रैट, और हुम में क्या आएगा? कैट्स। ओके, हाँ, you nasty cat what you have done now, तुम बदमाश हो। ये किसने बोला था? ऑनर ने बोला था।
और किसको बोला था? कैट को। ओके, कॉन्ग्रेचुलेशंस थर्ड देखिए, congratulations you can throw me out now, बधाई हो, अब मुझे बाहर निकालिए, अब आप मुझे अब बाहर निकाल सकते हैं। कॉन्ग्रेचुलेशंस यानी जब ये किसने कहा था, चूहे ने उस बिल्ली को कहा था you one, congratulation, आप जीत गए, बधाई हो, अब आप मुझे बाहर निकाल सकते हो। यानी चूहे ने बोला था, किसको बोला था? कैट को। ओके, हाँ, अब यहाँ से अपना स्टार्ट होता है ग्रामर्स। लेट्स लर्न ग्रामर, यानी यहाँ से स्टार्टिंग क्या होती है? ग्रामर्स। एंटोनिम्स एंड साइनोनिम्स क्या होता है? एंटोनिम्स एंड साइनोनिम्स। तो ई एक्टिविटीज देखिए अपने। Write the appropriate antonyms of the following words. Antonyms का अर्थ होता है विलोम शब्द। एंटोनिम्स या अपोजिट सेम ही है, तो उसको अपन क्या बोलेंगे? विलोम शब्द। विलोम शब्द कैसा होता है? बिग बड़ा, तो इसका अपोजिट क्या होगा? स्मॉल यानी छोटा। उसके विपरीत लिखना है, क्या करना है? विपरीत। तो फर्स्ट वेट, वेट का क्या होगा? Dry, far, near, left, right, fast, slow, start and happy, sad. Wet यानी गीला, ड्राई यानी सूखा, फॉर यानी दूर, नियर यानी नज़दीक, लेफ्ट यानी बाएँ और राइट यानी दाएँ, फास्ट यानी तेज, स्लो यानी धीरे, स्टार्ट यानी स्टार्ट, एंड यानी अंत, हैप्पी यानी खुश, सैड यानी उदास। ओके, तो ये जनरली आपको पता ही होगा। तो उस ये क्या है? अपोजिट, अपोजिट या एंटोनिम्स सेम वर्ड्स है। ओके, हाँ, चलिए नेक्स्ट पेज निकालिए। F activities, choose the appropriate synonyms, synonyms for the following words from the given options in the brackets. Synonyms का अर्थ होता है पर्यायवाची। पर्यायवाची शब्द ये होता है यानी उसका दूसरा नाम। क्या? दूसरा नाम। जैसे स्मार्ट, स्मार्ट का क्या होगा? ये मैंने राइट क्लिक किया है, ये होगा। नीट, नीट यानी टेढ़ी, ट्रू या राइट सेम ही है। जोग या रन एक ही है। ब्लैंक्स इम्पटी एक ही है। हैप्पी फनी एक ही है। लिटिल स्मॉल एक ही है। लिसन एंड हियर एक ही है। ओके, हाँ, तो ये इसके क्या हो गए? पर्यायवाची शब्द, यानी जो मैंने आपको राइट क्लिक किया है ये क्या है? राइट है। ओके, हाँ, वर्ड्स गेम यानी G activity. Given below are words with double consonants, circle the words that are correctly spelled. इसमें डबल व्यंजन का प्रयोग किया गया। कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जिसमें डबल व्यंजन का प्रयोग किया गया है, तो उसमें आपको सर्कल करना है। क्या करना है? सर्किल। तो मैंने आपको एक क्या है, अंगुली से किया है इसलिए थोड़ा नहीं दिख रहा है। रनिंग है, राइटिंग है, स्मॉलेस्ट है, अफेक्टिंग है, अफेक्टिंग है, सॉरी, जर्निंग, स्विमिंग, ये क्या है? डबल कॉन्सोनेंट्स वर्ड्स हैं। ओके, तो इस पे आपको क्या करना है? सर्किल करना है। Okay, yes. H activity, add L Y E R और O R at the end of each words from new words. End में आपको क्या लिखना है? जो वर्ड्स आपको क्लियर दिए हुए हैं इसमें एंड में या तो आएगा एल वाई, या आएगा ई आर, या आएगा ओ आर। तो आपको क्लेवरली क्या आएगा? क्लेवरली या क्लेवर भी अपन बोल सकते हैं। स्लो यानी स्लोली, एल वाई आया पीछे, लाउड यानी लाउडली, प्ले यानी प्लेयर, यानी क्या आ गया? ई आर। मे, मे यानी मेयर और मेयर दोनों भी हो सकता है। टीच यानी टीचर, टेल यानी टेलर, बाय यानी बायर और डॉक्टर यानी डॉक्टर। ओके, तो ये सेम वर्ड्स यूज हो रहे हैं, यानी क्या यूज करना है? एल वाई ई आर या और ओ आर। ओके, यस, हाँ। इसके बाद आई एक्टिविटीज है। Your teacher is going to read out some sentences, listen to her him carefully, circled the correct places where the respective options take place. अब इसमें ये वाक्य यानी सेंटेंसेस दिया हुआ है, इसमें राइट क्या है वो उस पर आपको क्या करना है? सर्किल करना है। We are watching a movie on the big screen. आपको मूवी बुक बड़े पर्दे पर आपको मूवी यानी फिल्म देखनी है तो आप किसमें देखोगे? स्कूल में देखोगे या सिनेमा हॉल में? यानी सिनेमा हॉल में आपको बड़ी स्क्रीन पर फिल्म देखने को मिल सकती है। तो इसमें सर्कल किस पे करना है? सिनेमा हॉल पर। The pink flower are pretty, यानी गुलाबी फूल है वो क्या है? अति सुंदर है। तो वह किसमें हो सकता है? मॉल में हो सकता है या गार्डन में? फूल किसमें हो सकते हैं? गार्डन में। तो क्या आएगा? Garden is right. Okay. Mother is cooking pizza, माता मम्मी है वो कुकिंग खाने में क्या बना रही है? पिज़्ज़ा। तो वो कहाँ पर बना रही होगी? किचन या टेंपल में? टेंपल मंदिर में थोड़ी बना सकते, किचन यानी रसोई घर में बनाती होगी। तो kitchen is right. Okay. Fourth देखिए, let us buy some new clothes.
मैंने न्यू कपड़े खरीदे हैं तो टेम्पल्स में कपड़े मिलते हैं या शॉपिंग मॉल में? तो उसमें क्या आएगा? Shopping malls, not temples. Okay, तो right is shopping mall. Okay students, अब ये आता है जे के एल। एल में आपको क्या करना है? कलर फिल करना है और इसका टाइटल्स लिखना है। अब ये लेट्स स्पीक, यानी ये स्पीक तो ओनली आपको पढ़ने के लिए है, यानी ये चूहा और ये कैट आपस में बात करें तो ये आपको स्पीकिंग टाइट करने के लिए ये दिया जाता है, इसलिए आपको ये पढ़ना है। ओके, के में क्या करना है? राइट ऑफ राइटिंग, राइटिंग लिखना है आपको, art of writing. Write any four activities that you like to do with your best friend. अब इसमें आपको क्या लिखना है? आई लाइक टू, यानी आपका बेस्ट फ्रेंड है, मान लीजिए कोई आपका बेस्ट फ्रेंड है, एनी फोर एक्टिविटीज, चार एक्टिविटीज लिखें that you like to do, यानी उसको आप पसंद करते हो, यानी वह ऐसा कौन सा काम करता है जो आपको पसंद लगता है। तो आई लाइक टू ऐसे ऐसे करके कितने लिखने हैं? फोर। ये आपका ही काम है, ये आपको लिखना है। ओके, एल में आपको कलर फिलअप करना है, कंपलसरी तो नहीं है बट आपको टाइम मिले तो कर सकते हैं। ओके, तो थैंक यू स्टूडेंट, ये अपने चैप्टर कंप्लीट हो रहा है आज। और यदि इस चैप्टर में कोई आपको डाउट्स है तो आप मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज करके डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आपका होमवर्क क्या रहेगा वो आपको मीट्स your parents app पर मिल जाएगा, और जो मैंने आपको बताए हैं वो आपको बुक में फिल करना है, यानी बुक में ये लिखना है। ओके, हाँ, तो thank you students, bye bye bye.